नमस्कार हम आपके साथ सुनिये चोधरी और आप देख रहे हैं हलको जूझनू तो साथ ही और सुर्जगर थाना छेतर के परसा का बास गाउं में रविवार को पुलिस और गरामिणों के पीचोई मुटिवेट के बाद मामला भीवी शान्त होने का नाम नहीं ले रहा है इसको लेकर गरामिणों का दरना जारी है और साथ ही गरामिणों द्वारा सुर्जगर पुलिस पर गंभीर आरोबी लगाए गए हैं पुलिस ने दारूप पीकर गाउं में तुपात मचाया और महिलाओं के साथ बदसलूप की तो पहले आप गाउंवालों के जुबानी सुनी कि आखिर सुजगड पुलिस पर क्या आरोप लगें और फिर बताएंगी आखिर ये मामला क्या है जिससे गाउंवाले थाने के सामन दरने बर बैट रहे हैं और पुलिस पर इतने गंबीर आरोप लगा रहे हैं लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले क्रिपा चैनल को सब्सक्राइब जरू करें ताकि जुन उसे तमाव अपडेट आपको टाइम पे मिलती रहें जादा गरट था जादा गरट था जादा गरट था ते पांस मैला थी पांस मैला यह साथ मेर पेट कि दी और मारने का तरीका सबसे पहले तो गर्वुस के लेकर आना ही नहीं चाहिए था मेरी जिस्तेदारी में होई भी मतलब उस घर का मुसदधि नहीं ता हम सब करवां करवां के पैरों को इतनी दूर तक करवा कर वहां के पैर हमारे पैरों पर रखे गई है और बेगुना हमें सजा मिली है पुलिस वाले बात हमारी माने नहीं बेही गुना मार खाई है उसको में आप पूछी पूछी पूछ तास्कुन करी में एक सबत भी बोर रहा था नहीं तो यह करा के चूप सा विटो मान बात्रूम जाने के लिए भी इजाज़त नहीं मिली में प्रेशानी से गुजर गुजर की वहां से आया है तो मान हर बात को बेर में पांच ओरता हैं जे क्या दिया मामी जी हैं बड़ाई बड़ा उनके लिए तो अच्छे जादा मार पीट की गई है और पैरों को अलग करवा करवा कि उनके पान में नाक में कुछ भी नहीं है उसके यहां तक ही बालों में बकल जलता है यह भी तोड़ दिया मार मार के इतनी बूरी तरीका से मारे गई है इसलिए वह मिलने नहीं दे रहे है एक मामो जी का लडका है 14 साल का उसके उसके मुझे उपर इनए टूक मार रहा है तो यह दात है ना इसमीघ में चल कर इंदर लेके गए थे मूझे और मेरी मामी को हम दौनों सबस्क्राइबिव काल जो पुलिस के शुग गई ही हारा भी जिनान पकड़ आगा बढ़े गई ही इसंदान करके हैं में बापर फोड़ गया है उड़े हैं से हमके लेगने इनके सागे बिताना साई मार्केक करी इनका साक्षा तर्ज नहीं करता है हमारे आतों में आप हैर आजाती है उसके पारम के जो महां है जो भी जिशोस है दो महिला है इंग बच्चे उटे हैं तो टलाट हादमी है हमको छोड़ा जाए इसके लावा सर यह जो मामले रात में जो वात अपर भी सारी वच्णागों लेकर कि इसकी क्या बज़ाय रही कि कुलिस रात को ही वहां उसकी जाना पड कि अब तक हमारी जो मंगे हैं ये नहीं पूरी जातित करतें के दर्मारी दर्मा गॉड़ा है जो ग्राम लॉट है ये ज़ो मांड़ है ड्र убийर्ट पर पर सरिस कि हम अमरी कि ए्टि माग मख़ यह जोमिकल मागें है एक तो जो पुलिस कर्मी जो गए ठेस ज़ए और सुराज़ सिराम उसराव गए से पकड़ने के सराव गए थे गुद प्रिद्क करें गए 議 Kne Cell घो अरत ओड़तोंके साथ में एक आद खुर के उरत सब्सक्राइब करना अपनी गुंडागर्दी दिखाना तब जाकर कि अबावल खराब है उससे बिचार निर्दोस लोग मारे गए सारी सारी अंदर पड़े तीन बच्चे हैं दो मेड़ा हैं तीन पुरुस है इसको जो निर्दोस है इनको छोड़ा जाए और सबसे पहले यह बेले साल का कोई 17-18 उनिस पो यह पड़ने वाले बच्चे और अपनी पढ़ाइब जयान देते हिंटेलीजेंट बच्चें यह भी नहीं है कोई कंजोर बच्चे हैं इंटेलीजेंट बच्चे हैं लेकिन यह चारे हैं यापने से जितराई वी होसके इसको निचोड़ना पुट्रा नी चोड़ तो पुट्रीस है अपना कर रहे है काम नहीं तो मैं कह रहा हूं अगर वास्ते में अगर कोई बच्चा गल्ती से कर भी दे तो पुलिस वाले रहम काते हैं कि पढ़ने बच्चा है तो इसको तो शोड़े रहम खा जाती है इनों कुछ किया नहीं फिर पुट्रा रहे हैं कि इनको पता है कि इंटिलिजेट बच्चे और यह आगे आने वाले इनको रोजगार मिलेगा इसलिए लोग उनको भी कर रहे हैं ली कि अगर परसासन हमारी बात सुना है तो ठीक अगर नई चुनता है तो कोई बूरी बात नहीं आपके चनल के मादम से हम यह की ऐह रहे हैं इन परसासन को ताकि यह पता चल जाये कि आज तो इतने लोग आएं और ते इतनी आई हैं कल इनसे ज्यादा न तीन गुणा ज्यादा लेकर कि हम लोग आएंगे शोरी एसकी साथ के पास आएंगे उनके पास जाकर कि हमारी बाते रखेंगे या तन देंगे और उसके बाद में रोड जाम करें या किसी तावर खंबे पर चट्टे या फिर इससे ठाने का घराव करें और सारी इसकी परसाशन की जिम्मिवारी होगे यह कानौं करें दरसल गराम इनकी नशार विवार को रात मुखिर से परसा का बास में हवासिंग में वाल नामग वेक्ती अवेद रूप चिसरा पेच रहा है इस पर पर नहीं है इस बाद पर वे उसकी पतनी वे बेटी को जबरदते गाड़ी में डालने लगे सोर्स राबबा हुआ तो गरामिन भी एक्त्रित हुए और उन्हें गाड़ी में नहीं बैठने दिया उसके बाद पुलिस वाले जीफ को तेज सपीड में पीछे लेकर आए जिसे खड़े तीन-चार लोगों को चोटी आई और उसके बाद गाउवालों और पुलिस के बीच जमकर जड़क हुई उसके बाद पुलिस ने एक्शन लेते वए 6-7 गरामिनों को गरिफतार किया जिसमें महिला और बच्चे भी सामिल बताए जा रहे हैं इसके बाद गरामिनो द्वारा लगाएगे सभी आरोब बेवनयाद बताएं एक निस मामले को लेकर आपका क्या कहना है करेपा कॉमेट करके हमें जुरूर बताएं और जोदनों से लुड़ी तमाम बड़ी अपडेट देखने के लिए जुड़े रहे हैं आपके अपने चनल धलको जुदनों के साथ